अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So आज मैं डिनर का प्रिपरेशन कर रही हूँ। मेरे डिनर में रहेगा सॉफ्ट सा पूरी, एकदम बिल्कुल फुला फुला, और मैंने यहाँ पर भुंजा चिकन बनाया है, ठीक है। एंड नेक्स्ट में Mixed veg मैंने बनाया है, तो ये Mixed veg है। सो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते और स्टार्ट करते हैं, बनाते कैसे हैं आज का डिनर का प्रिपरेशन। सो, यहाँ पर मैंने चिकन ले लिया है। मेरा चिकन यहाँ पर रहेगा वन के जी। एंड नेक्स्ट मैं ऑनियन को कट कर लेती हूँ। मैं यहाँ पर स्लाइस कट करूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने three to four onion cut कर लिया है, क्योंकि चिकन को भुना चिकन बनाना है, ठीक है। तो ऑनियन का यूज़ होगा। तो यहाँ पर मैंने थ्री टू फोर ऑनियन बड़े साइज़ का लिया है। आप चाहें तो छोटे साइज़ का भी ले सकते हैं, सिक्स टू सेवन ऑनियन, और अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं इसी अकॉर्डिंग कट करना है। सो, मैंने ऑनियन ले लिया है और जिंजर गार्लिक का पेस्ट है और रेड चिली का पेस्ट है। तो जिंजर गार्लिक वन टेबल स्पून है और रेड चिली का पेस्ट वन टेबल स्पून है। एंड यहाँ पर मैंने गरम मसाला का पाउडर, होममेड गरम मसाला का पाउडर बनाया है, और ये भी वन टेबल स्पून से ज़्यादा ही है, कम नहीं है। तो यहाँ पर उसमें ऐड कर लिया। एंड अब मैं कढ़ाई ले लेती हूँ, पैन ले लेती हूँ, जो भी आपके पास हो वो ले लेना। एंड यहाँ पर मैं मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ, तो बेहतर हो कि आप मस्टर्ड ऑयल ऐड करें। तो ऑयल अपने अकॉर्डिंग आप ऐड कर लेना, कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। उसे अच्छे से हीट कर लेना है। जब आपका ऑयल अच्छे से हीट हो जाए और इसका स्मेल चला जाए, then onion add करूँगी इसमें, ठीक है। तो सारे ऑनियन इसमें ऐड करके इसको हल्का सा लाइट पिंक कलर कर लेना है। नेक्स्ट ऑनियन पिंक कलर का हो चुका है। अब मैं सारे चिकन ऐड कर दूँगी। चिकन को अच्छे से ऑनियन के साथ फ्राई कर लेना है और चिकन का कलर चेंज हो जाना चाहिए। अभी फ़िलहाल इसमें नेक्स्ट मैं इसमें सॉल्ट साथ ही साथ ऐड कर दूँगी चिकन के साथ, क्योंकि सॉल्ट अंदर तक जाना चाहिए, ठीक है ना, चिकन के अंदर तक जाना चाहिए। तो सॉल्ट मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। अभी फ़िलहाल इसमें वाटर आएगा चिकन का ख़ुद का, तो वो जब तक ड्राई नहीं होगा तब तक हम लोग मसाला इसमें ऐड नहीं करेंगे। तो इसे अच्छे से कवर करके रख देना है और अच्छे से फ्राई कर लेना है। सो, अब मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर दूंगी, ठीक है। जिंजर गार्लिक का पेस्ट है, रेड चिली का पेस्ट है एंड गरम मसाला का पाउडर है। सो, इसे अच्छे से मिक्स करके मिक्स करके रख देना है। अच्छे से चिकन में मिक्स हो जाना चाहिए और इसे लो फ्लेम करके रख लेना है। वाटर ड्राई हो जाना चाहिए और चिकन सॉफ्ट हो जाना चाहिए। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और चिकन का स्मेल चला जाना चाहिए।
तो जब तक चिकन सॉफ्ट हो जाएगा तब तक मैं Mixed veg का तैयारी कर लेती हूँ। तो इसे कवर करके रख देती हूँ। अब चलती हूँ Mixed veg बनाने। तो यहाँ पर मैंने टू ऑनियन लिया है, टमाटो लिया है, पटैटो लिया है, गार्लिक जिंजर लिया है एंड कोरिएंडर लीव्स लिया है एंड कोरिएंडर लीव्स का डंठल लिया है, ठीक है, एंड कैश्यू भी लिया है, ठीक है। तो इसका मैं पेस्ट बनाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कोरिएंडर लीव्स डाल दिया, गार्लिक डाल दिया, कैश्यू डाल दिया एंड ऑनियन भी ऐड कर लेना है। वन टमाटो ऐड करना है और वन टमाटो ऊपर से डालना है। तो इसका मैं पेस्ट बनाऊंगी और ऑनियन मैं हाफ़ डालूंगी और हाफ़ रखूँगी, ठीक है। तो ये हो गया, इसका पेस्ट बना लेना और ऊपर से गार्लिक का पेस्ट मैं ऐड कर दी हूँ। अगर आपके पास गार्लिक का पेस्ट नहीं है तो आप खड़े गार्लिक का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बीन्स ले लिया है, ठीक है, और यहाँ पर मैंने मटर ले लिया है, ग्रीन मटर, मेरे पास फ्रोज़न मटर है, तो अगर आपके पास फ्रेश मटर हो तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये पटाटो मैंने क्यूब्स में कट कर लिया, आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी। सो, सबसे पहले मैंने यहाँ पर पैन ले लिया है। पैन को अच्छे से हीट कर लेना है और Mixed veg बनाना है। तो मैं यहाँ पर मैं मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, ठीक है। सो, इसे अच्छे से हीट कर लेना और मस्टर्ड ऑयल की एक खासियत है कि उसका स्मेल चला जाना चाहिए, नहीं तो फिर आपका जो जो सब्ज़ी बनेगा कुछ भी बनेगा उसमें वो स्मेल रह जाता है। तो जब अच्छे से हीट हो जाएगा then मैं यहाँ पर ऑनियन ऐड की हूँ। हाफ़ का मैंने पेस्ट बना लिया, हाफ़ को मैं फ्राई कर लूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑनियन अच्छे से फ्राई कर लेना है, पिंक कलर का ही रहना चाहिए ऑनियन, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, ठीक है। और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे, ये बहुत अहम है मेरे लिए भी। और ये अच्छे से फ्राई हो चुका है, अब मैं यहाँ पर पेस्ट ऐड कर दूँगी। नेक्स्ट इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, ऑनियन में मिक्स हो जाएगा। Then मैं इसमें ऑनियन का पेस्ट डालूँगी। ये पेस्ट विदाउट वाटर बनाना है और थोड़ा सा पेस्ट दरदरा होना चाहिए, ठीक है। तो ये अच्छे से मैं डाल लेती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसका स्मेल चला जाना चाहिए क्योंकि इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट है, मीन्स जिंजर गार्लिक इसमें ऐड है तो जिंजर गार्लिक का स्मेल चला जाना चाहिए। तो अब तक मस्टर्ड का जो स्मेल था, वो मस्टर्ड ऑयल का जो स्मेल था वो भी चला गया है। और इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद जिंजर गार्लिक का स्मेल भी अच्छे से चला जाना चाहिए और मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो जाना चाहिए, भून जाना चाहिए, उसका अलग स्मेल आता है तो वो हो जाना चाहिए। एंड ऐड कर रही हूँ, वो मैंने कैप्चर नहीं कर पाया।
नेक्स्ट मैं इसमें फ्राई किया हुआ बीन।
तो ये फ्राई करके नॉर्मल ऑयल में फ्राई कर लेना है, उसके बाद आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्राई किया हुआ बीन्स ऐड किया है एंड मटर ऐड किया है, ठीक है। और साथ ही साथ मैंने आलू भी ऐड कर दिया, पटैटो, और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अच्छे मसाले और ये वेजिटेबल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, अच्छे से वेजीज में मसाले अंदर तक जाना चाहिए। एंड नेक्स्ट जो सबसे इम्पॉर्टेंट है सॉल्ट, तो यहाँ पर मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है।
सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कम ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर सॉल्ट भी अच्छे से चला गया। एंड थोड़ी सी मैं वाटर डाल करके इसे वेजिस कम से कम सॉफ्ट हो जाना चाहिए, तो उसे कवर करके रख देना है। और अच्छे से ये जब तक सॉफ्ट नहीं होता इसे कवर करके रख करके ये सॉफ्ट हो जाएगा, देन आपका वेजिस ये Mixed veg तैयार हो जाएगा, ठीक है। जब तक ये Mixed veg सॉफ्ट होने वाला है तब तक मैं डो का तैयारी कर देती हूँ। इस तरफ मैंने दम पे रख दिया है Mixed veg एंड यहाँ पर मैं नेक्स्ट मैं यहाँ पर डो बना चुकी हूँ, ठीक है। एंड मैं यहाँ पर एक नॉर्मल सा पूड़ी बेल रही हूँ। तो चलते हैं और पूड़ी बना लेते हैं। तो साथ ही साथ मैं यहाँ पर चार पांच पूड़ी बना लेती हूँ और इसे पूड़ी बना के एक तरफ रख लेना है। और एक नेक्स्ट यहाँ पर Mixed veg भी तैयार हो चुका है, मीन्स वेजिस सब सॉफ्ट हो चुका है, मसाला का स्मेल भी चला गया है, मसाला भी अच्छे से फ्राई हो चुका है और यहाँ पर ये सॉफ्ट सारे वेजीज Mixed veg सॉफ्ट हो चुका है, ठीक है। अब मुझे थोड़ा सा यहाँ पर वन टमाटो ऐड कर दूँगी, ठीक है। और जब आपका जब सॉफ्ट हो जाएगा वेजीज तभी आप टमाटो ऐड करना, ठीक है। एंड इसे कवर करके रख देना है क्योंकि ये थोड़ा सा टमाटो सॉफ्ट हो जाएगा तो और अच्छा लगेगा, ठीक है ना। ये खूबसूरती के लिए है और खाने में भी अच्छा लगता है। देन मैं इसे टू टू थ्री मिनट्स के लिए उसके बाद मैं गार्निशिंग कर दूँगी कोरिएंडर लीव्स के साथ और इसे मिक्स कर दूँगी। सो यहाँ पर मेरा Mixed veg तैयार हो चुका है, अच्छे से Mixed veg पूरा तैयार हो गया। अब मैं फ्लेम लो बंद कर दूँगी और एक तरफ पूड़ी छान लूँगी। तो कढ़ाई में अच्छे से ऑयल ले लेना, ऑयल मेरा टू कप है, अच्छे से ऑयल को हीट कर लेना है और पूड़ी को फ्राई कर लेना है। बोथ साइड अच्छे से फ्राई कर लेना है। पूड़ी में इस तरीके से कलर आने आ जाना चाहिए और फूला फूला सॉफ्ट सॉफ्ट पूड़ी बनता है, ठीक है। सो ये मेरा डिनर का फाइनल लुक है जिसमें पूड़ी है और चिकन है, भुना चिकन और Mixed veg है। और ये मेरा डिनर का फाइनल लुक है। सो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।